हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Windows 10 को हम किस तरह से उसकी सेटिंग करें कि वो fast shutdown कर पाए, क्योंकि विंडोज़ में क्या होता है कि जब तक आप उसको फुल अपडेट नहीं कर लेते और फुल कुछ कुछ केसेस में फुल अपडेट करने के बाद भी जब आप उसको shutdown करते हैं तो मॉनिटर जो होता है वो उसका पावर ऑफ हो जाता है, डिस्प्ले ऑफ हो जाता है उसमें, लेकिन जो सीपीयू है वो काफ़ी देर तक रनिंग में रहता है। उसको हम किस तरह से उसकी सेटिंग करें कि ताकि हम इसको fast shutdown कर पाएँ और सीपीयू जल्दी से ऑफ हो जाए। रजिस्ट्री में कुछ इस तरह की सेटिंग है कि उसको आपको चेंज करना पड़ता है और तभी आप उसको fast shutdown के इनेबल कर पाओगे, वरना वो काफ़ी देर लगा देता है उन सर्विसेज को या प्रोसेस को किल करने में। तो चलिए चलते हैं उस उसमें चेक करते हैं हम कि किस तरह की उसकी रजिस्ट्री में हम एंट्री करके उसको fast shutdown उसके लिए इनेबल कर सकते हैं। तो विंडोज़ आर प्रेस करते हैं और रजिस्ट्री रेज एडिट ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, इसमें रजिस्ट्री में हम क्या करेंगे कि सबसे पहले लोकल मशीन पे क्लिक करेंगे, लोकल मशीन, इसके बाद system, current control set, control, control के बाद इसमें हम देखेंगे एक ये wait to kill service time out होता है इसमें, wait to kill service time out, इसका आप मॉडिफाई करके इसको 2000 कर सकते हैं या 1000 भी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली इसकी जो सर्विसेज होती हैं उसको बंद करने का टाइम होता है, तो ये इसको हम टाइम को रिड्यूस कर देते हैं। इसके बाद हम दोबारा कंट्रोल पे जाएंगे और कंट्रोल से हम सेशन मैनेजर में, सेशन मैनेजर इसमें कंट्रोल में नीचे होगा सेशन मैनेजर, ये सेशन मैनेजर में मेमोरी मैनेजमेंट होता है, मेमोरी मैनेजमेंट, मेमोरी मैनेजमेंट में आपको एक ये दिया होता है इसमें clear page file at shutdown. इसको दोस्तों हमें इसको ज़ीरो पे इनेबल करना होगा। ज़ीरो ये ठीक है, अगर ज़ीरो है तो ठीक है, अगर इसमें वन या टू या कोई भी और नंबर आपको शो कर रहा है तो उसको आप ज़ीरो पे क्लिक करके यहाँ पे इसको ज़ीरो करके और ओके कर दें इसको। तो एक ये सेटिंग हमें इसकी करनी होगी। और इसके बाद आपको कंट्रोल में जाना होगा। कंट्रोल के बाद इसमें आपको यहाँ पर इसमें दो तीन कुछ सेटिंग्स वगैरह इसमें री कॉन्फ़िगर करनी होंगी। जैसे कि एक तो हमने इसमें wait to kill time out इसको करना होता है, वो हमने कर दिया है, 2000 कर दिया है। इसके अलावा हमें क्या करना होगा, एक आ, एक वैल्यू इसमें न्यू स्ट्रिंग वैल्यू ऐड करनी होगी। न्यू स्ट्रिंग वैल्यू इसमें हम क्या करेंगे, clear page file at shutdown इसको लिखेंगे हम।
Clear page file at shutdown, इसको हम क्लिक करके इसको मॉडिफाई करेंगे और इसमें हम इसको 2000 कर देंगे, इसमें भी वैल्यू डेटा इसका 2000 कर देंगे। इसके बाद हम एक और स्ट्रिंग वैल्यू इसमें ऐड करेंगे, इसमें लिखेंगे hung app time out. Hung app time out, इसको भी हम मॉडिफाई करके इसमें हम 2000 एंटर कर देंगे इसको। और इसके बाद एक और हम इसमें करेंगे ऐड, इसको भी ऑटो एंड टास्क करेंगे। और ये बेसिकली, अ, कोई भी टास्क को एंड करने के लिए तो इसको हम ज़ीरो ना रख के वन करेंगे, क्योंकि नहीं तो ये ऑफ हो जाएगा। तो इसको हम इसकी एंड, एंट्री हम कर देते हैं वन के साथ। तो ये एंट्रीज हो गई अपनी सारी इसमें। और दोस्तों कंप्यूटर को shutdown करने के लिए हमें जो चीज़ें इसमें रनिंग में रहती हैं, जो सर्विसेज या कोई टास्क या कोई ऐप रनिंग में रहती है, उन सबको हमें क्लोज करना होता है। तो सबसे पहले जैसे जो हमने ये सारी एंट्रीज की हैं उसमें क्या होता है कि जैसे कोई भी आपका टास्क चल रहा है तो उसको एक बार बंद करना होगा इसको, कंप्यूटर को shutdown अगर आप फास्ट करना चाहते हैं। पेज फाइल जो होती है, जैसे कंप्यूटर में आप जैसे यहाँ पे आप पेज फाइल की सेटिंग करते हैं कंप्यूटर्स वगैरह में कि जिससे उसकी स्पीड वगैरह थोड़ी बढ़ जाए और पेज फाइल बड़ी बना देते हैं तो थोड़ा सा रैम की तरह यूज़ करता है सिस्टम इसको। तो ये जैसे पेज फाइल होती है, ये इसको आप इसको कंप्यूटर को इसको भी बंद करना पड़ता है। तो एक ये होती है पेज फाइल। इसके अलावा कोई ऐप अगर आपकी कोई चल रही है और कोई हैंग हो जाती है तो आप कंप्यूटर को shutdown करने की कोशिश करते हो तो थोड़ी देर अटका रहता है, जब वो टाइम आउट हो जाती है तो फिर वो अपने आप shutdown हो जाता है सिस्टम। आपने नोटिस किया होगा ये चीज़। तो ये ऐप जो टाइम आउट है ये इसलिए दिया हुआ है। पहले जो था ये टाइम ज़्यादा होता था तो वो काफ़ी देर लगा देता था, अटका रहता था सिस्टम वहाँ पे, जब तक टाइम आउट नहीं होगी, जब तक ऐप बंद नहीं होगी वो हैंग ऐप। तो ये इसलिए होता है। और इसके अलावा wait to kill service time out, wait to kill service time out का मतलब होता है जैसे कंप्यूटर में जो सर्विसेज चल रही होती हैं, ये ये सर्विसेज चल रही होती हैं, इसको कंप्यूटर को ये सारी बंद करनी होती हैं। और इसके लिए हम क्या करते हैं, इसका इसके लिए भी इन्होंने एक टाइम आउट दिया हुआ था कि 5000 करके, कि 5000 टाइम आउट हो जाएगा तो उसके बाद वो अपने आप shutdown कर देगा इस सारी चीज़ों को। आप चाहें तो इनको सबको 1000 भी कर सकते हैं। तो ये इस तरह से सारी सर्विसेज को ऑटोमेटिकली shutdown करता है, उसके बाद कंप्यूटर जल्दी shutdown कर पाएगा, नहीं तो वो काफ़ी देर तक इसका रनिंग में रहता है और आपको लगता है कि कंप्यूटर shutdown हो गया, लेकिन उसका सीपीयू रनिंग में रहता है। तो ये इसलिए हमने इसका इसमें एंट्रीज की हैं और उनको कम किया है, टाइम को, टाइम आउट को कम किया है इनका। अगर आप इसको कम कर देंगे, वन थाउजेंड भी कर देंगे तब भी चलेगा ये। तो ये एंट्रीज हमें करनी होंगी और ये करने के बाद दोस्तों जब आप रीस्टार्ट करेंगे सिस्टम को तो उसकी परफॉर्मेंस और जब आप उसको shutdown करेंगे तो उसमें आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फ़र्क देखेंगे कि किस तरह से एकदम shutdown हो जाता है कंप्यूटर। तो एक बार हम सिस्टम रीस्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर, कमेंट एंड लाइक भी आप कर सकते हैं। और तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.